प्रीये विद्यार्थियों सूप्रभाद आज हम अपनी जो पाठ्थ्यपुस्तक है। रूचीरा प्रथम भाग। आपकी पाठ्थ्यपुस्तक का नाम है रूचीरा प्रथम भाग और उसका चतूर्थ पार्ट कौन सा पार्ट चतूर्थ पार्ट चतूर्थ है है पार्थ है है चोथा पार्ट जिसका नाम क्या है विद्यालेय है क्या नाम है विद्यालेय है जिसका संदी विछेद क्या होगा विद्या प्लेस आलेय है विद्या प्लेस आलेय है इसमें दीर्ग संदी ह होती है बच्चों अब देखिए आपके सामने इस पार्ट में क्या किया गया है जैसा कि हमने पिछले पार्ट पड़े थे उन में चित्र दी हुए थे और चित्रों के बारे में हमसे पूछा गया था बाचीत की गई थी तो ठीक वैसे ही यहाँ पर भी कुछ चित्र हैं तो देखो यहाँ पर क्या किया गया है सबसे पहली लाइन दी गई है एश है विद्याले है एश है विद्याले है हमने पिछले पार्ट में पड़ा था एश है का अर्थ होता है यह है एश है का मतलब क्या होता है यह है विद्याले है यह क्या है विद्याले है अत्रे छात्रहा शिक्षकाः सिक्षिकाः चै संती अत्रे अत्र का अर्थ क्या होगा यहां पिछले पाठ में भी आ चुका है ये सब्दे, अत्र का अर्थ होता है, यहां छात्रा, यानि छात्र और छात्राईं, दोनों मिलाकर के भगवचन, इसमें हम दोनों को सामिल कर सकते हैं, छात्र और छात्राईं, दोनों को सामिल कर सकते हैं, छात्र छात्राईं, शिक्षकाहा शिक्षक जो पुरुष टीचर्स जो मेल टीचर्स होते हैं ना पुरुष उनको शिक्षक और जो फीमेल टीचर्स होते हैं उनको क्या कहेंगे शिक्षिका तो यहां पर छात्र छात्र हैं शिक्षक और शिक्षिका चैकार्थ क्या होगा और चैकार्थ होता है और तो इसका अ अगले चित्र में देखो क्या दिया हुआ है अगले चित्र में हम देख रहे हैं कि यहाँ पर तीन लड़कियां है और उनके सामने तीन अत्रां कि यह हैं और वों कम्प्यूटर पर अपना काम कर रही है तो एशा संगनक यन्तर प्रियोग शाला अस्ति एशा यह थी हैं एशा यह संगनक किसको कहते हैं कंप्यूटर को कहते हैं की ध्यान देना आपके लिए नया शब्द है computer का संस्क्रिप में क्या नाम है संगणक इंत्र मतलब मशिन तो संगणक का मतलब हो गया computer प्रयोक शाला प्रयोक चाला प्रयोक शाला तो हिंदी का सब्द है लेकिन इसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं लेब ठीक है जैसे आप बोलते हो ना कंप्योटर लेब तो प्रियोग एक कंप्योटर प्रियोग साला अस्तियनी है एतानी संगणक यंतराणी संती एतानी ये शब एतानी कार्थ क्या होगा ये सब नकुन सकलिंग का बहुवचन है ये इसलिए एतानी आया है यहाँ पर संगनक यंत्राणी यानि संगनक यंत्र बहुत सारे दो से जादा होते ही बहुवचन हो जाता है बेटा दो से जादा होते ही कि क्या हो जाता है संस्कृत में बहुवचन हो जाता है संतियनी है ये सब क्या है कंप्यूटर है अब आगे देखिए क्या है अगे हमारे सामने एक चित्र है जिसमें एक छोटा सा गार्डन दिखाई द उद्यानम अस्ति एतक एतक का हर्थ होगा यह है अस्माकम हमारा विद्यालेश्य विद्याले का उद्यानम उद्यान अर्थात बगीचा अस्ति है यह है हमारे विद्याले का बगीचा है उद्याने पुश्पानी संति उद्याने उद्यान में यानी बगीचे में फुश्पानी फूल संति है भगीचे में क्या है फूल है वयम अत्रे कृड़ा में है पठा नहीं है चे वयम हम सब कर ये वयम क्या है उत्तमपृष का बहवचन है जब शुरुवाइठ में मैंने आपको करता लिखाए थे तब ये चीज लिखाई थे मैंने आपको वयमकार्थ होता है हम सब अत्रे यहां किरडाम हैं खेलते हैं पठाम हैं और पढ़ते हैं हम सब यहां खेलते हैं और पढ़ते हैं आगे देखिए आगे क्या है आगे देखो एक लड़का और एक लड़की क्या कर रहे हैं आपस में बातचीत कर रहे हैं तो इन दोनों के बीच क्या बातचीत हो रही है यहां पर इस परग्राफ में हमारे सामने दिया हुआ है अब देखिएगा पहले इस लड़की का नाम क्या है रीचा क्या नाम है इस ल नाम किम बच्चों आप भी इस तरह से सीख सकते हैं आप भी इस तरह का अभ्यास कर सकते हैं आपस में बात कैसे करेंगे ठीक है तो रीचा पूछती है तव नाम किम तव मतलब तुम्हारा नाम यानी नाम किम यानी क्या अर्था तुम्हारा नाम क्या है तो प्रणव कहता है मम नाम है मम नाम प्रणव है मेरा नाम प्रणव है तब नाम किम तुमारा नाम क्या है तो रीचा कहती है मम नाम रीचा फिर आगे रीचा भूँचती है जवाब देने के साथ ही भूँचती है तो आम कुत्रपठसी तुम कहां पढ़ते हो, कुत्रकार्थ क्या है, कहां पढ़ते हो, तुम कहां पढ़ते हो, तो प्रणव कहता है एहम अत्रे एव पठामी, एहम का आर्थ क्या है उत्तम पुरुष एक्वचन का रूप है ये एहम का आर्थ होता है मैं अत्र यहां एव का आर्थ होगा ही यानि ही पठामी पढ़ता हूं मैं यहां ही पढ़ता हूं अर्थात में इसी विद्याले में पढ़ता हूं तो फिर रीचा पूंसती है एहम अपी अत्र एव पठामी एहम अपी एहम यानि मैं अपी यानि भी अत्र यानि यहां एव यानि ही पठामी यानि पढ़ती हूँ मैं भी यहीं पढ़ती हूँ इदानीम आवाम मित्रे स्वे है इदानीम इदानीम का अर्थ होता है अब इदा डबलू नाव बोलते हो ना उसका संस्कृत में होता है इदानीम आवाम हम दोनों मित्रे दीवचन है इसलिए मित्रे आया और दीवचन है इसलिए स्वय है ठीक है अब हम दोनों मित्र हैं अब हम दोनों क्या हैं? मित्र हैं अब अगले चित्र में देखो अगले चित्र में क्या है? यहाँ पर एक Teaचर है और उसके सामने कुछे बालिकाएं हैं, छाद्राएं हैं ठीक है? अब यह क्या कर रही है? आपस में क्या बात्सीत कर रही है तो शिक्षिका पूस्ती है सबसे पहले चात्रहा यूयम किन कुरूथ है चात्रहा अरे चात्राओं यूयम तुम सब किन कुरूथ क्या कर रही हो तुम सब क्या कर रही हो यूयम का आर्थ होता है तुम सब किम यानी क्या ठीक है तो चात्रहें बोलती है आचारिये वयम गच् जो संस्कृत में जो टीचर होते हैं उनको आचारिय और लेडी टीचर होती है उसको आचारिया आचारिया कहा जाता है वयम हम सब गच्छाम यानि जा रही है हम सब जा रही है तो शिक्षिका बोलती है यूयम कुत्र गच्छत तुम सब कहां कुत्र मतलब कहां गच्छत यनी जा रही हो तुम सब कहां जा रही हो तो चात्रा कहती है सभी चात्राइं कहती है वयम हम सब सभागार है सभागार गच्छा में जा रही है हम सब सभागार में जा रही है अब सभागार किसको बोलते है जहां पर सभी बच्चे इकठे ओकर होता है जिसको हम auditorium hall कह सकते हैं ठीक है जिसको हम auditorium hall कह सकते हैं तो यह बच्चियां सभी लड़कियां बोलती है कि हम सब सभागार में जा रही हैं शिक्षिका कहती है युश्माकम पुस्तकानी कुत्र संती युश्माकम यानि तुमारी पुस्तकानी पुस्तके पुत्र कहां संतियनी है तुमारी पुस्तके कहां है तुमारी पुस्तके कहां है तो सभी छात्राइं क्या कहती है अस्माकम पुस्तकानी अत्र संति हमारी पुस्तके यही है अत्रियनी यहां संतियनी है आप देखो लास्ट वाला चित्र देखिए यहाँ पर एक टीचर है और उनके सामने दो बोज इस्टुडेंट है यह आपस में क्या बात कर रहे हैं देखना शिक्षक है शिक्षक छात्रो अव की मात्रा यह इसका मतलब दीवचन है यह कई बार बता चुकाओं वेटा खात्रो दीवचन है तुम दोनो हूँ युवाम तुम दोनो किम कुरूत हैं क्या कर रहे हूँ अरे शात्रो तुम दोनो क्या कर रहे हूँ तो छात्र्र दोनों Sihtra बोलते है आचारिव आवाम स्लोक म तो शिख्षक कहता है शोबनाम शुंदर मतलब या बहुत अच्छा किम यूवाम शुरोक मने लिखत है किम क्या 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 उख्या उख्य। तुम दोनों स्लोक को ने कारत होता है नहीं लिखता है यानि लिख रहे हो क्या तुम दोनों स्लोक को लिख नहीं रहे हो तो दोनों छात्र क्या कहते हैं आवाम लिखावे हम लिख रहे हैं पठावे पड़ रहे हैं गायावे गा रहे हैं चित्राणी अपीरतियावे और चित चित्र भी बना रहे हैं हम दोनों क्या कर रहे हैं लिख रहे हैं पड़ रहे हैं गाया वह यानि गा रहे हैं चित्राणी अपी रचिया वह चित्र भी बना रहे हैं तो शिक्षा कहता है बहुत सोगनम यानि बहुत अच्छा बहुत सुन्दर बहुत अच्छा शावास तो इस